Good morning student, welcome to Asha National English School and Good Shepherd Education Centre. I am Asha Agnihotri. I will teach you computer online class for class fifth student. आप लोगों का फोर्थ चैप्टर चल रहा है, आज हम लोग इसी के आगे रीड करते हैं। मर्जिंग एंड स्प्लिटिंग सेल, आज हम लोग यहाँ से रीड करेंगे सेल को कैसे मर्ज और स्प्लिट करते हैं। The steps to merge cell are as follows. Cell को मर्ज करने के लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने हैं। Step first, select the cell to be merge. आपको पहले वो सेल सेलेक्ट करनी है जिसको आपको मर्ज करना है। Step second, click the layout tab. Layout tab पे क्लिक करेंगे। Step third, click the merge cell option. इसके बाद आप मर्ज सेल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और वो सेल मर्ज हो जाएगी। यहाँ पे देखिए मर्ज सेल दिखाया गया है। पहले सेल को कई उसमें डिवाइड है और उसके बाद जब मर्ज करेंगे तो पूरी सेल, ये देखिए पूरी सेल एक हो जाएगी। ये मर्ज सेल कहलाती है। The step to split cell are as follows. अब सेल को स्प्लिट कैसे करेंगे उसके लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। Step first, click the cell. आप जिस सेल को स्प्लिट करना है उसको आप, अ, सेलेक्ट करेंगे, पहले क्लिक करेंगे। Step second, click the layout tab. इसके बाद लेआउट टैब पे क्लिक करेंगे। Step third, in the merge group. इसके आप मर्ज ग्रुप में जाएंगे और click the split cell option, वहाँ पे स्प्लिट सेल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। The split cell dialog box appear. ये देखिए स्प्लिट सेल डायलॉग बॉक्स आ गया है। आपसे पूछेगा नंबर ऑफ कॉलम, आपको उस सेल में जितने भी कॉलम देने हैं तो आप, अ, उतने लिख देंगे, फोर कर देंगे। और नंबर ऑफ रोज, आपको नंबर ऑफ रोज जितने देने हैं आप वो टाइप कर देंगे, उसी के अकॉर्डिंग वो उस सेल को स्प्लिट कर देगा और ओके बटन करेंगे और वो सेल उसको उतने खाने में डिवाइड हो जाएगा। Step four, specify the number of column and rows, then click okay. और आप उसको क्लिक कर देंगे, वो सेल को डिवाइड कर देगा। ये देखिए ये स्प्लिट सेल है, सेल को इसने उतने रो और कॉलम में डिवाइड कर दिया है। और ये नेक्स्ट जो यहाँ पे दिया है स्प्लिट टेबल दिया हुआ है। टेबल को भी हम लोग इसी तरह रो और कॉलम बता देंगे, उसको टेबल को भी दो भागों में या डिवाइड कर देगा। ये स्प्लिट टेबल कहलाता है, ये स्प्लिट सेल कहलाता है, ये मर्ज सेल है।
मर्ज सेल में आपका ये देखिए ये सेल है, सेल सपोज थ्री उसमें डिवाइड है। आप जैसे ही मर्ज सेल का ऑप्शन देंगे ये पूरा सेल एक सेल हो जाएगा, मर्ज हो जाएगा, यानी कि ये डिवाइड नहीं रहेगा। ये मर्ज सेल कहलाया। और स्प्लिट सेल क्या करेंगे, फिर आप सेलेक्ट करेंगे इसी सेल को और आपने जो भी दे दिया, दो या तीन आपने कॉलम जो दे दिया वो इसी सेल को उसी डिवाइड कर देगा कॉलम में। तो ये हो गया स्प्लिट सेल, यानी कि सेल को कॉलम में डिवाइड कर दिया। और जो हमारी टेबल बनी हुई होती है, स्प्लिट टेबल कैसे होगी, सपोज ये टेबल बनी हुई है, अब वो टेबल को स्प्लिट कैसे करेगा? इस टेबल को स्प्लिट करने के लिए अगर आपने टेबल को दो भागों में कर दिया, डिवाइड टू भागों में, तो इसी टेबल को ये देखिए टेबल है, टेबल को दो भागों में डिवाइड कर दिया, ये स्प्लिट टेबल कहलाई। ये टेबल को स्प्लिट किया है, ये सेल को स्प्लिट किया है और ये सेल को मर्ज किया है। ये मर्ज कर, मर्ज सेल है, ये स्प्लिट सेल है और ये स्प्लिट टेबल है। इस तरह से मर्ज सेल, स्प्लिट सेल और स्प्लिट टेबल करते हैं। नेक्स्ट है फॉर्मेटिंग टेबल। फॉर्मेटिंग टेबल कैसे करेंगे? After creating a table you can format, apply different style, change the row height and column width और अप्लाई बॉर्डर एंड शेडिंग। टेबल में आप अप्लाई कर सकते हैं बॉर्डर, शेडिंग और डिफरेंट स्टाइल्स उसकी फॉर्मेटिंग टेबल की कर सकते हैं। कैसे करेंगे?
आपको ये स्टेप फॉलो करनी है। This step to apply different table style to an existing table are as follows. Step first, select the entire table under table tool, click the design tab. इसके लिए आप जो टेबल आपकी है उसमें टेबल टूल ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करेंगे और उसमें उसके बाद डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे। ये देखिए डिफरेंट टाइप की टेबल्स बनी हुई हैं। आप इसमें जो सी टेबल अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं। Step second, in the table style group click the style you want. आप जो भी स्टाइल करना चाहते हैं चूज वो कर सकते हैं अपनी टेबल का। Step three, to see more style click the more arrow, a menu of different available styles appear. आपको यहाँ पे डिफरेंट टेबल स्टाइल देखिए दिखाई पड़ रही है आपको। As you move the mouse pointer over a table style, MS Word display how table would look. आपको एम एस वर्ड्स में आपको डिफरेंट स्टाइल है, आपको जो भी चूज़ करनी है आप उसको चूज़ कर सकते हैं और उसका लुक चेंज कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, जो भी। Click the design table, design table style, MS Word will format the table according to the selected style. आपको जो सिलेक्टेड स्टाइल है आपको फॉर्मेट टेबल वैसे बनी हुई मिलेगी, आप अपनी पसंद का चूज़ करके टेबल को फॉर्मेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है चेंजिंग रो हाइट। रो की हाइट कैसे चेंज करेंगे? आपको रो की हाइट बढ़ानी है या घटानी है, उसके लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। This step to change row height are as follows. Step first, select और click anywhere in the row whose height you want to change, click the layout tab. आपको पहले वो सेल सेलेक्ट करनी है जिसकी आपको हाइट बढ़ानी है। You want to change, click the layout tab. आप उसके बाद लेआउट टैब पे क्लिक करेंगे। Step second, in the cell size group click the table row height. आपको बाद उसके बाद आपको रो की हाइट बढ़ानी है, तो ये देखिए यहाँ पे दिया गया है different table styles. Row height जो है अब आप उसमें हाइट का बता देंगे कितना आपको बढ़ाना है या हटाना, वो बॉक्स में फिल कर देंगे, उसी के, के अकॉर्डिंग आपकी रो की हाइट बढ़ जाएगी। चेंजिंग कॉलम विड्थ, आप कॉलम की चौड़ाई कैसे बढ़ाएंगे? आपका अपने अकॉर्डिंग कॉलम का, जैसे सपोज किसी का नाम लिख रहे हैं, नाम नहीं आ रहा है, तो आप चाहेंगे उसकी विड्थ बढ़ जाए तो नाम पूरा उसमें आ जाए, तो उसके लिए चेंजिंग कैसे करेंगे? The step to change column width, इसके लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने हैं। स्टेप सेलेक्टेड और click the column whose width you want to change, click the layout tab. इसके लिए आप लेआउट टैब पे क्लिक करेंगे। Step second, in the cell size group, इसके बाद सेल साइज ग्रुप आपको जितना चाहिए वो सेलेक्ट करेंगे। Click the table column width, column table column width पे आप उसकी विड्थ बताएंगे, scroll box to change the column, और स्क्रॉल बॉक्स में विड्थ जो भी देंगे उसके अकॉर्डिंग वो कॉलम बढ़ जाएगा। अप्लाइंग बॉर्डर एंड शेडिंग, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में रीड करेंगे। Important information, dear parents, kindly deposit the fee of your ward to continue your online classes. Office timing 10 AM to 2 PM. Thank you.